कि आतंकवाद फैलाया हुआ, आतंकवाद कौन फैलाता है? आतंकवाद सरकार से ज़्यादा आतंकवाद कोई नहीं फैला सकता।
तो मतलब क्या
आतंकवादी कहना, ये किसानों को आतंकवादी कह सकते हैं, किसानों को खालिस्तानी कह सकते हैं। बीजेपी का गोदी मीडिया और बीजेपी का सोशल मीडिया या बीजेपी के लोग, तो बीजेपी को आतंकवादी कहने में क्या वो है? इसके पीछे भी कोई राजनीतिक षड्यंत्र होगा। ये हो सकता है इसके चक्कर में इनको वोट दे दें लोग और वोट कट जाएं और बीजेपी जीत जाए। इसलिए ये सारे ठेकेदार हो गए क्या हिंसा भड़काने के? ये इसीलिए तो यही तो लोग हैं, बहाने तो बनाती है सरकार हमेशा, सत्ता पक्ष हमेशा बहाने बनाता है, लोगों को डराता है, देश में भ्रम फैलाता है और लोगों में भेदभाव भी डालता है, हिंदू मुसलमान का, हिंदू क्रिश्चियन का। ये बार बार कोशिश करते हैं उन्हीं बातों को चला के, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू ईसाई, हिंदू ईसाई फलाना है, डर गए, तुम्हारी वो चीजें बांट देंगे, तुम्हारा मंगलसूत्र, तुम्हारी तुम ठेकरी बांट देंगे, CONGRESS ये कर देगी वो कर देगी। बकवास किए उन्होंने, बिल्कुल झूठ बोली। और अब तो सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि सबसे झूठा प्राइम मिनिस्टर, ऐसी बातें चल रही हैं।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. bahujan samajparty के प्रमुख और मायावती के भतीजे आकाश आनंद पर मुकदमा दर्ज किया गया है। रविवार को सीतापुर में जिस तरीके से वो अपना बयानबाजी कर रहे हैं, भाजपा सरकार पे निशाना साध रहे हैं और कह रहे हैं कि भाजपा सरकार आतंकवादी है और साथ ही साथ तालिबान से उनका कंपैरिजन कर रहे हैं कि तालिबान से कंपैरिजन करते हुए नजर आ रहे हैं और इसके बाद जो है उन पर मुकदमा दर्ज किया जाता है। और इसी मुद्दे पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट बलराज मलिक जी। सर, क्या लग रहा है, क्या मुकदमा करना इस तरीके से सही है?
देखो, पहली बात तो सारे पॉलिटिकल लोगों को जो भी इलेक्शन में हैं उन सबको संयम बरतना चाहिए, एक मर्यादित और एक अच्छी भाषा होनी चाहिए और आलोचना के लिए भी पॉजिटिव वर्ड्स यूज करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जो लोग देश का प्रतिनिधित्व करते हैं या करने की सोच रहे हैं उनको कम से कम भाषा उनकी इस तरह हो।
हम्म, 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 हम्म,
और इसमें सबसे ज़्यादा रोल अगर किसी को अदा करना है तो देश के प्राइम मिनिस्टर को करना है और बड़ी अपोजिशन के लीडरों को, सीनियर लोगों को करना है कि उनकी भाषा क्या है।
हम्म, हम्म,
भाषा देश में काफ़ी ख़राब हुई है इस दौर में आके, और उसमें सबसे ज़्यादा अहम है देश के प्रधानमंत्री जो इस वक्त हैं नरेंद्र MODI, उनकी भाषा कोई इस तरह की भाषा नहीं है कि जिसको ठीक समझा जाए।
हम्म, हम्म,
अगर भाषाओं पे इस तरह से जाया जाता तो अभी तक तो जो जूते मारो, पता नहीं गोली मारो और भद्दी आगे बातें कहीं, उन लोगों के लिए जब एफआईआर करने का आदेश हुआ, वो खुद नहीं की।
हम्म, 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 हम्म,
दिल्ली में एक जज थे जस्टिस मुरलीधर, उन्होंने आदेश दिया तो रात को ही उनकी ट्रांसफ़र हो गई थी।
जी, हम्म,
तो ये लोग जो एक तरफा जो कार्रवाई हो रही है, एफआईआर दर्ज होना, ये शुभ संकेत नहीं है देश की democracy के लिए।
हम्म।
हाँ, भाषा सबकी पॉजिटिव होनी चाहिए।
लेकिन साथ ही साथ अगर कहें तो इस तरीके से उनके मुकदमा चलाना आपके हिसाब से ये सही है कि नहीं? क्योंकि कानून सबके लिए होता है, क्योंकि जिस तरीके से नरेंद्र MODI जी भी बयानबाजी करते हैं, मुसलमानों को घुसपैठिया कहते हैं, तो क्या सही है?
नहीं नहीं, ये पिक एंड चूज वाली पॉलिसी तो बिल्कुल गलत है।
हम्म,
अगर तुम गलत भाषा पे प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं कर सकते या बीजेपी के लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं कर सकते तो तुम किसी के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं कर सकते। ये कानून कानून ये कहता है, कानून की समानता, समान तरीके से कानून लागू करना। अगर उसको तुम सत्ता में जो लोग बैठे हैं उन पे वो लागू नहीं कर रहे, इसका मतलब जो व्यवहार तुम उनके साथ कर रहे हो वही बाकी लोगों के साथ करना होगा। अगर उस आधार को देखा जाए तो आकाश आनंद पे की हुई एफआईआर द्वेषपूर्ण है और एक तरह से भेदभावपूर्ण है और जानबूझ के टारगेट बनाने वाली बात है। अदरवाइज तो सबके भाषण की रिकॉर्डिंग देख लो, प्राइम मिनिस्टर किस तरह की भाषा बोल रहे हैं, वो एक प्राइम मिनिस्टर के लिए वैसे ही शोभा नहीं देता। तो इन पे कार्रवाई ना हो के इलेक्शन कमीशन भी उनको नोटिस नहीं देता, पार्टी के प्रेसिडेंट को नोटिस देता है। और जिन लोगों को टारगेट मानते हैं ये लोग, अगर उनको लगता है ना ये नुकसान में है, इससे कुछ नुकसान होगा, इसके पीछे भी कोई राजनीतिक षड्यंत्र होगा कि हो सकता है इसके चक्कर में इनको वोट दे दें लोग और वोट कट जाएं और बीजेपी जीत जाए। इसके पीछे भी षड्यंत्र देश को देखना चाहिए। ये खाली एफआईआर नहीं है, इस एफआईआर के पीछे बहुत कुछ गहरी साजिश हो सकती है, देश को उस पर ध्यान देना चाहिए। इमीडिएटली भावुक नहीं होना चाहिए और इमीडिएटली रिएक्शन में नहीं जाना चाहिए। सबसे बड़ा टारगेट है, सबसे बड़ी एफआईआर अगर कोई आज दर्ज करने जा रहा देश, वो बीजेपी के खिलाफ करने जा रहा है। बीजेपी को सत्ता से बाहर करना देश का टारगेट है। उस टारगेट में ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। किसी के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने से अगर इनको बेनिफिट होता है, वोट कटती हैं और बीजेपी को बेनिफिट होता है, तो ये एफआईआर और लोगों के खिलाफ भी कर सकते हैं। इसलिए इनकी फ़िलहाल एफआईआर पे जाने की ज़रूरत नहीं है और उनको भी भाषा की मर्यादा खुद रखनी चाहिए कि कोई भी ऐसा मौका ना दें इनको जिसमें ये उसका मिसयूज कर पाएँ। हालांकि हालांकि आतंकवादी कहना, ये किसानों को आतंकवादी कह सकते हैं, किसानों को खालिस्तानी कह सकते हैं, बीजेपी का गोदी मीडिया और बीजेपी का सोशल मीडिया या बीजेपी के लोग, तो बीजेपी को आतंकवादी कहने में क्या वो है, हैरानगी है।
लेकिन साथ ही हाँ।
आतंक क्या होता है? आतंक कोई देश का आम आदमी ही आतंकवादी हो सकता है क्या? सरकार में बैठे हुए आदमी बड़े आतंकवादी हो सकते हैं और बहुत बड़ा आतंकवाद हमेशा सरकार की तरफ से होता है। वो क्या होता है कि सरकार में बैठे हुए लोग बदले की भावना से लोगों के खिलाफ मुकदमे दर्ज करते हैं, जो आज देख ही रहे हैं अपोजिशन के लीडरों पे, और जो बोलता है उसके खिलाफ ईडी, इनकम टैक्स और यहाँ की जो एजेंसीज हैं उनका दुरुपयोग हो रहा है। यह आतंकवाद नहीं तो क्या है? इसलिए देश का कोई भी नागरिक आतंकवादी नहीं है, देश का कोई भी नागरिक नक्सलवादी नहीं है। देश का जिसके ऊपर आरोप लगाए जाते हैं। जब अंग्रेज़ों का राज था, सत्ता में बने रहने के लिए उन्होंने इस देश के लोगों को आतंकवादी और इस तरह से देशद्रोही या इस तरह के मुकदमे चलाए उनके खिलाफ, सेडिशन के, जो देश को बचाना चाहते थे, देश को आज़ाद कराना चाहते थे, उन्हीं को देशद्रोह बोल के, देशद्रोही, उनको फांसी तोड़ा गया, जेलों में भेजा गया। ये सत्ता की सबसे बड़ी बदमाशी होती है हमेशा। जो लोग अपने आप को जनप्रतिनिधि सोचने के बजाय राजा सोच लेते हैं, सत्ता में लगातार बनने रहने की सोच लेते हैं, वो लोग हमेशा दूसरे लोगों पे मुकदमे दर्ज करवाते हैं, क्योंकि पुलिस उनके अंडर में होती है, उसका मिसयूज करते हैं, जैसे अंग्रेज करते हैं या जैसे दूसरे राजे महाराजा करते हैं। democracy में ऐसा नहीं चल सकता, ये डेमोक्रेटिक तरीका नहीं है, ये मिसयूज है। और कहीं ना कहीं उसके एक भाषण पे भी एफआईआर दर्ज करने की बजाय उसको चेतावनी दे देते, औरों को तो तुम चेतावनी दे के छोड़ता है इलेक्शन कमीशन।
लेकिन इसमें बोला जा रहा है ना कि 35 लोगों में हिंसा भड़काने की कोशिश की और तालिबान से कंपैरिजन करा गया है।
अब ये भी देखना चाहिए कितनी हिंसा भड़की है, उनके भाषण के बाद कोई हिंसा भड़की है क्या? कहीं देश में हिंसा भड़की है क्या? ये बकवास है, ये नॉनसेंस है, ये जानबूझ के टारगेट बनाने वाली बात है। इसमें ये टारगेट भी बना सकते हैं और इसमें हो सकता है एफआईआर दर्ज करने के पीछे हो सकता है कि उसके फेवर में आकाश आनंद या बसपा के समर्थन में लोग वोट दे दें और एससी एसटी ओबीसी की या बहुजन समाज की वोट कट जाएं और बीजेपी को फायदा हो जाए। ये गहरी षड्यंत्र है, गहरा षड्यंत्र है।
तो मतलब क्या कहा जा सकता है, क्या बहुजन समाज को दबाने की कोशिश की जा रही है इस तरीके से? अगर लोग बीजेपी पे वार करेंगे तो एफआईआर दर्ज होना, मुकदमा दर्ज हो जाना।
हाँ, ये नॉनसेंस है। एक ही बार में अगर किसी ने बोला उस पर एफआईआर दर्ज नहीं करनी चाहिए थी, उसको एक मौका देना चाहिए था, चेतावनी देनी चाहिए थी। अगर इलेक्शन में इस तरह से एफआईआर करेंगे तो अपोजिशन का फिर तो कोई नेता बचेगा नहीं बोलने के लिए। काफ़ी लोगों तो इन्होंने जेलों में डाला हुआ है, काफ़ी लोगों को डराया हुआ है ईडी और इनकम टैक्स से, और काफ़ी लोगों को बीजेपी में शामिल कर लिया गया है और काफ़ी लोगों को चुप कराया गया है। ये तो असली तो वाकई सुना सही, ये बात सही कही, मैं सहमत उनकी बात से कि आतंकवाद फैलाया हुआ। आतंकवाद कौन फैलाता है? आतंकवाद सरकार से ज़्यादा आतंकवाद कोई नहीं फैला सकता।
तो मतलब कह रहे हैं कि भाजपा सरकार आतंकवाद फैला रही है।
डर, भय, भय, भय का माहौल उन्होंने, उन्होंने कहा हमारे लोग जैसे जी रहे हैं गांव में या गरीब गुरबा आदमी जिस तरह से जीवन यापन करे, बोलने से डर रहे हैं, ये आतंकवाद है और ये आतंकवाद सरकार फैला रही है। इस बात में मैं सहमत हूँ उनकी बात से।
तो मतलब सहमत है कि आतंकवाद फैला रही है सरकार।
आतंकवाद क्या होता है? जब लोगों में भय हो जाए, लोग बोल नहीं सके, बोलने की हिम्मत ना बचे, वही तो आतंकवाद होता है। और क्या होता है? आतंकवाद खाली जान से मारना होता होता है। आतंकवाद आदमी अपनी बात ना बोल पाए, आतंकवाद सरकार के खिलाफ वो गलत कामों के खिलाफ भी ना बोल पाए। आतंकवाद क्या है? धारा चौवालीस लगा के पूरे देश में लोगों को इकट्ठा ना होने दिया जाए, किसानों को प्रदर्शन नहीं करने दिया जाए, किसानों को दिल्ली में आना नहीं दिया जाए। ये आतंकवादी तो हैं जो सड़क पे इतनी बड़ी किले और इस तरह बंदूक तानते हैं।
तो उन पे तो बोला जा रहा था ना कि अगर किसान जो है दिल्ली आ जाते हैं तो हिंसा भड़क जाएगी।
इसको कहते हैं, इसको, इसको, इसको कहते हैं, ये इसलिए ये सारे ठेकेदार हो गए क्या हिंसा भड़काने के? ये इसीलिए तो यही तो लोग हैं, बहाने तो बनाती है सरकार हमेशा, सत्ता पक्ष हमेशा बहाने बनाता है, लोगों को डराता है, देश में भ्रम फैलाता है और लोगों में भेदभाव भी डालता है, हिंदू मुसलमान का, हिंदू क्रिश्चियन का, और ये कह के जिनके बच्चे ज़्यादा हैं उनको ये तुम्हारी धन दे देंगे। आतंकवाद तो ये है, डराने का काम है, भ्रम फैलाने का काम है, और वो कौन कर रहा है?
हम्म। हम्म।
पूरा देश देख रहा है, पूरा देश देख रहा है। और उन्होंने जो बात कही उनकी बात में ये दम जरूर है, कहने का तरीका अलग हो सकता है, मगर आकाश आनंद ने जो बात कही वो शत प्रतिशत सही बातें कही।
तो मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि अगर कानून सबके लिए बराबर है तो अगर जिस तरीके से भाजपा के नेता बयानबाजी करते हैं तो उनके ऊपर भी कार्रवाई की जानी चाहिए।
यस, इस देश में एक और परिवर्तन लाने की जरूरत है। क्या परिवर्तन लाने की जरूरत है? जो आदमी सरकार के पक्ष वाले होते हैं उन पर तो कार्रवाई नहीं होती, और जो सरकार के अगेंस्ट होते हैं उन पर कार्रवाई होती है। कोर्टें अभी तक इस देश की चुप है इस मामले पे। कोर्टें क्या करती है, जो उनके सामने मुकदमा आता सिर्फ उसको देखती है। किसी का घर तोड़ा गया एक आदमी का, तो कोर्ट कभी भी इस देश की नहीं पूछ पा रही हाई कोर्ट और supremecourt कि जब सारे के सारे सौ घर इलीगल हैं तो एक इलीगल घर ही क्यों तोड़ा? इसलिए सौ इलीगल है तो सौ को तोड़ो, और सौ को नहीं तोड़ रहे, एक को हम तोड़ने नहीं देंगे। ऐसा हाई कोर्ट और supremecourt को फ्यूचर में कहना पड़ेगा। इस देश में जो पिक एंड चूज की पॉलिसी चल रही है, जो काम नाकामयाब रही इस देश की संवैधानिक कोर्ट, हाई कोर्ट और supremecourt भी इसमें नाकामयाब रही हैं। फ्यूचर में अगर तुम एक गलत सौ गलत गलत को छोड़ते हो तो एक गलत को फांसी चढ़ाने का तुम्हें कोई हक नहीं है, ना देश के कानून को हक है, ना देश की अदालतों को हक है। ये गोरख धंधा बंद करना पड़ेगा इस देश में।
लेकिन भाजपा सरकार में हमेशा बहुजनों को कोई क्यों टारगेट बनाया जाता है?
इसलिए बनाया जाता है कि इनको ये लोग बेवकूफ़ समझते हैं कि इनको डिवाइड एंड रूल कर सकते हैं, इनको डिवाइड किया जा सकता है। ये सारी की सारी पॉलिसी जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं, डिवाइड एंड रूल के अलावा इनके पास कुछ नहीं है। डिवाइड एंड रूल और जो हिडन एजेंडा उसको लागू करो। ये अपने एजेंडे को भी देश के सामने स्पष्ट तौर पे बता नहीं पा रहे, ना बता सकते ये, क्योंकि एजेंडा ही गंदा एजेंडा है, अमानवीय एजेंडा है, मानवता को अलग-अलग करने का एजेंडा है। और भाग भाग के अब इनका वो मामले चले नहीं जो ये चलाना चाहते थे। अब देश समझ गया है। ये बार-बार कोशिश करते हैं उन्हीं बातों को चला के, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू ईसाई, हिंदू ईसाई फलाना है, डर गए, तुम्हारी वो चीज़ें बांट देंगे, तुम्हारा मंगलसूत्र, तुम्हारी तुम ठेकरी बांट देंगे, CONGRESS ये कर देगी वो कर देगी। बकवास, बिल्कुल एक टपोरी बाज भाषा।
उन्होंने ये भी बोला था कि CONGRESS आ गई तो मंगलसूत्र बिक जाएँगे, इस तरीके की भाषा भी बोली थी।
हाँ, बिल्कुल बकवास की उन्होंने, बिल्कुल झूठ बोली। और अब तो सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि सबसे झूठा प्राइम मिनिस्टर, ऐसी बातें चल रही हैं।
हम्म, आप
ये, ये, ये दुर्भाग्य है देश का।
हम्म, तो लास्ट में आप क्या कहना चाहेंगे, जैसे तीसरा चरण जो है वो चुनाव का वो शुरू होना हो गया है और ऊपर से चार जून को रिजल्ट आने हैं, तो चुनाव को लेके आप क्या कहेंगे?
देखो, चुनाव तो देश चुनाव लड़ रहा है, देश बीजेपी को दोबारा सत्ता में नहीं देखना चाहता। देश के लोग, मेजोरिटी जनता इनको बीजेपी को सत्ता से बाहर करना चाहती है। उनके वादों पे विश्वास नहीं है, वो उनको पता चल चुका है ये झूठ का पुलिंदे के अलावा कुछ नहीं है। आम लोगों से इनका कोई लेना देना नहीं है, सामाजिक न्याय से इनका कोई लेना देना नहीं है, पॉलिटिकल जस्टिस से इनका कोई लेना देना नहीं। जानबूझ के टारगेट बना बना के कानून का दुरुपयोग कर करके, इवन अदालतों का भी दुरुपयोग ये लोग कर रहे हैं, तो सारा सिस्टम ख़राब हो गया और देश इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा है। अब चाहे CONGRESS हो चाहे अपोजिशन में कोई भी लोग है, जो अच्छे कैंडिडेट है उनको ये देश जिताना चाहता है। तो इसलिए सारा का सारा इलेक्शन जनता खुद लड़ रही है। ये अपोजिशन भी भ्रम में ना रहे कि मेरा कैंडिडेट हमारा अच्छा था या फलाना था। कोई देश का कैंडिडेट अपोजिशन का, INDIA अलायंस का इस भ्रम में ना रहे कि तुम अपनी योग्यता से जीत रहे हो। तुम जनता की मजबूरी है इस बार सत्ता परिवर्तन करना, और जनता का ये एहसान कभी मत भूलना और जनता के एहसान मंद रहना कि आप लोगों ने इलेक्शन जनता जितवाएगी और जनता के उसमें ये मत सोचना मैं अच्छा कैंडिडेट था, मैंने अच्छे काम किए। अच्छे बुरे काम का कोई लेना देना नहीं। सबसे पहला टारगेट है देश का बीजेपी को सत्ता से बाहर करना।
तो सीधे तौर पर ये बोल रहे हैं कि अपनी योग्यता के उससे ना कहें, क्योंकि जनता की इस बार मजबूरी है, क्योंकि भाजपा को हटाना है, क्योंकि भाजपा रही तो शायद संविधान खत्म हो जाएगा। और आकाश आनंद वाले बयान पे इनका ये कहना है कि आकाश आनंद पे सीधा एफआईआर नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए तो उनको चेतावनी पहले देनी चाहिए थी। तो इस पर आपकी क्या राय है, मैं कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।